कि हम इस एवन पर नहीं चाहिए क्योंकि यह बीजेपी आरसिस का प्रोग्राम है देखें जहां तक राम मंदिर की बात है वो हमारी आस्था का विशह है उसमें मैं कोई राजनीती नहीं करूंगी पर एक ही सवाल उठता है उठ खड़ा होता है कि देश के चार शंकर अचारे हैं उन्होंने भी कहा है कि वो इसमें शामिल नहीं होंगे क्या हम शंकराचारे जो हिंदू धर्म के करता धरता रास्ता दिखाते हैं क्या वो भी गलत है तो मैं इसमें राजनीती नहीं करना चाहती हूं मैं बस आस्था की बात करना चाहती हूं आज राम भगवान अयोध् पर उन्दिर मोदी जी को बढ़ाया देखाया था, भगवान शीराम को छोटा देखाया था, वो हाथ पकड़कर उनको रास्ता दिखा रहे हैं, क्या ये सही है, क्या ये हमारे हिंदु धर्म की को आगे बढ़ाता है, ये आप भगवान से भी उपर बन गए, आप ये दर्शा कॉंग्रेस पार्टी का प्रभु राम विरोधी चहरा राष्ट के सम्मोग प्रस्तुत हो चुका है यह अश्चर्य की बात नहीं कि सोन्या जी के नेत्रित्तों में जिस पार्टी ने कोट में दस्तावेश दिया था कि भगवान राम का कोई अस्तित्तों नहीं उस कॉंग्रेस पार्टी के नेत्रित्तों ने पुन्या अयुध्या धाम में राम मंदिर में प्रान प्रतिष्था के आमन क्रण को ठुकराया सभी रामभक्तों के लिए ये छण धर्म की दिश्टी से आस्था और विश्वास की दृष्टी से एक पुन्य च्छन है मैं इतना ही कहूंगी कि इंडी अलाइंस ने सोनिया जी के नेत्रितों में कॉंग्रेस के नेत्रितों में बार बार सनातन धर्मिकी उपेक्षा की अपमानित किया और अब इंडी अलाइंस के नेताओं द्वारा प्राण प्रदिश्टा के पुन्य आमंत्रन को ठुकराना उनकी सनातल विरोधी सोच को दर्शाता है नहीं रमा वो दर्शन करने के से जाएंगे ये सत्य नहीं है कि कॉंग्रेस ने वहाँ भगवान राम का मंदिर न बने इसके लिए बड़े बड़े वकील खड़े किये उन्होंने राम जी को कालपनिक कहा राम सेतू को नकार दिया तो आज अगर वो राम जी का मंदिर का दर्शन करने नहीं जाएंगे इस कारिक्रम में नहीं उपस्तित होंगे तो पहले से उनका यही सोच था आज भी सोच दिखा है और मुझे नहीं लगता है उनकी सोच बदलने वाली है लेकिन देश के लोगों ने यह सपस्त संदेश दिया है और जैसे अपने मन में राम जी को बसाय हुए है वैसे ही अब उनके बगल में मोदी जी को भी बसा रहे है क्योंकि मोदी जी ने तो किसी से भेदभाव नहीं किया और मोदी जी को किस ने बुलाया नियास ने बुलाया सरी राम जनम भूमी नियास जिनको मान्य सुप्रीम कोट में अधिकार दिया आप अब अब्य मंदिर बनाए है मंदिर बना है देश के पाई-पाई से बना है और मैं असपश्ट कर दूँ कि राम जी न सिर्फ भाजपा के हैं भाजपा के भी हैं न सिर्फ RSS के हैं RSS के भी हैं राम जी जंजन के हैं इसलिए मैं सभी को न मेरा आज एक गीत आया है राम के थे राम के हैं और राम के रहेंगे सब लोग इसको देखें और मेरा एक और गीत आने वाला है और एक गित हमारा ऐसा भी आएगा कि माशवरी की प्रबल प्रतिक्षा मर्यादा के धाम जंजल के हिराम जंजल के हिराम अगर कांग्रियस को लगता है वो राम जी उनके नहीं है तो उनकी समस्या है